तो शुरू करते हैं Animetime का नाम लेकर। और जैसा कि पिछले एपिसोड में हमने देखा था कि लिंग डोंग जाओयान के साथ अब यहाँ पर डेमन जनरल वुजोंग से शायद फाइट करने के लिए निकलने वाला था। अब आगे, अब ये जो फॉर्मेशन एक्टिवेट किया था नाइन टेल विलेज वालों ने, ये गांव को अब फिलहाल कुछ समय के लिए कोई देख नहीं सकता था। लिंगडोंग एक चीज से ज्यादा प्रभावित था, जो जायोयान के साथ इसका जो टाइगर डेवोरिंग टीम था, इसे मालूम था कि इंसानों की अपेक्षा जानवर थोड़ा ज्यादा ही लॉयल होते हैं। अगर ये अपनी वफादारी किसी को दे दिए हैं मतलब दे दिए हैं। और इन सभी की नज़र में अपना जायोयान इनका किंग था। अब अच्छा लगता नहीं है तो अपन जाओयान को लिन यान ही बोलेंगे, ठीक है गाइस, तो याद रखना, क्योंकि फ्यूचर में जाके असली वाला जो जायोयान है बैटल थ्रू द हेवन वाला, वो लिंगडोंग से मिलने वाला है, इसलिए अब से हम टाइगर यान को लिन यान ही बोलेंगे। अब इस समय दोनों ट्रैवल कर रहे थे और लिन यान बोलता है कि जो डीप लाइटनिंग माउंटेन का गैदरिंग है कल से शुरू हो जाएगा, और ये कहता है इस दिन का तो वेट मैं एक साल से कर रहा हूँ। लिंगडोंग इससे जो जू जोंग है उसके आसपास के लोगों के बारे में पूछ रहा था, क्योंकि इनको पूरी तरह से प्रिपेयर्ड जाना पड़ेगा। अपने दुश्मन को कभी भी लिंगडोंग अंडर एस्टिमेट नहीं करता था। और गाइज अगर आप चाहो तो मैं परफेक्ट वर्ल्ड भी एक्सप्लेन कर सकता हूँ इस सीरीज के बाद, क्योंकि वो बहुत सही सीरीज है। वैसे मैंने डिसाइड कर लिया है इसके बाद मैं द ग्रेट रूलर यानी कि मू चेन की स्टोरी एक्सप्लेन करूंगा, क्योंकि वो जाओयान और लिंगडोंग से रिलेटेड है। और हाँ, मैंने चैनल के डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम और instagram का लिंक दिया हुआ है, और मुझे सपोर्ट करने के लिए आप paytm या paypal को भी यूज़ कर सकते हो। सभी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। अब आगे बढ़ते हैं। अब ये अपना लिन यान बताता है कि जू जोंग के बाजू में इसका कोई गार्ड है जिसे शैडो गार्ड भी कहा जाता है, और उसको सबसे ज्यादा जू जोंग ट्रस्ट करता है। इवन जो नाइन ग्रेट जनरल्स हैं वो भी बहुत रेयर ही उसे देखे हुए हैं, मतलब हम मैंने भी बस उसका नाम सुना है, और शायद वो शैडो गार्ड भी परफेक्ट डेथ स्टेज के आसपास तो होगा ही। अब ये लोग डीप लाइटनिंग माउंटेन के काफी करीब आ चुके थे, तो यहाँ पर शायद अब ये रात बिताने वाले थे, और बाकी जो लिन यान के पांच जनरल साथी हैं वो भी यहीं पर गैदर होने वाले थे। अब यहाँ पर बहुत सारे कैंप वगैरह लगे हुए थे। इनकी टाइगर डिवोरिंग आर्मी भी अपना कैंप यहाँ पर बनाती है, बाकी किसी लोगों से ये बात वगैरह नहीं करते हैं। अभी यहाँ पर वो पांच जो जनरल्स थे इनके सामने थे, ये लोग भी काफी स्ट्रॉन्ग बिल्ड थे क्योंकि ये लोग बीस्ट वगैरह है। अब अपना लिन यान लिंगडोंग का परिचय कराता है इन सभी से कि ये मेरे बिग ब्रदर लिंगडोंग है। ये सुनकर कि ये पांचों जनरल एक बार को भौचक्के रह जाते हैं कि एक जानवर का बड़ा भाई इंसान जो कि इससे वीक है, ये एक ही साथ सुर में कहते हैं कि ये मत कहो कि ये बंदा जो कि इनिशियल डेथ स्टेज में आपका बिग ब्रदर कैसे बन गया, और वैसे आपने कहा था कि आपका बड़ा भाई परफेक्ट डेथ स्टेज के बंदे को भी फाइट कर सकता है, क्या ये वही है? लिन यान कहता है टेंशन मत लो, तुम पांचों के बॉडी पर वो जो सील है घोष सील, ये उसे भी अंडो कर सकते हैं। ये सुन करके एक जनरल बोलता है नहीं मुझे तो भरोसा नहीं है। ये कहता है कि हम अपना लाइफ एक इनिशियल डेथ स्टेज के बंदे पर लगा दे, ये सही नहीं होगा। लिंगडोंग इस बंदे को देखता है और तुरंत ही अपना ग्रीन ड्रैगन टैटू से इस पर एक पंच मारता है और ये बंदा यानी जनरल काफी दूर जाके गिरता है। इसका जो टर्टल आर्मर था उसे भी लिंगडोंग एक ही अटैक में भेज देता है।
बाकी चारों जनरल्स हैरान थे। अब फिर से लिनयान पूछता है, क्या तुम लोगों को अभी भी डाउट है? क्योंकि जिस बंदे को लिंगडोंग ने दूर फेंका था वो भी शायद एडवांस डेथ स्टेज या उससे थोड़ा ऊपर था। अब ये सुन करके वो चारों बंदे और पांचवा भी आके कहता है, ऐसा नहीं था कि हम शक कर रहे थे, पर ये मैटर थोड़ा इंपॉर्टेंट है, इसलिए लिनियान कहता है मैं तुमसे ब्लंटली बोलता हूँ, कल हम जनरल जू जोंग पर अटैक करने वाले हैं, तो तुम्हारा सील को आज हटाना पड़ेगा, तो अभी तुम लोग मुझे अच्छे से सपोर्ट कर पाओगे। अब ये चारों लिंगडोंग से माफी वगैरह मांगते हैं। लिंगडोंग बोलता है कोई बात नहीं। अब ये पांचों जो चौथा पांच वाला बंदा जमीन पे जाकर गिरा था वो वापस आ जाता है। उसके बाद ये पांचों अपना लिंगडोंग को परिचय देते हैं। एक बोलता है मेरा नाम metal lion general Chen Tong है, तो इसकी बॉडी लायन के समान थी। दूसरा बताता है कि मैं डेमन एप जनरल मू हाओ हूँ। तीसरा था गोल्डन ईगल जनरल डायोलिंग, वैसे ही एक था लियोपार्ड जनरल जिया, और आखिरी बंदा पोशान माउंटेन आर्मर जनरल, जिसे लिंगडोंग ने एक पंच मार के दूर फेंक दिया था। लिंगडोंग भी इनको अपना नाम बताता है, लिन डोंग। अब लिंगडोंग इनसे कहता है अपने हाथों को मेरी तरफ दिखाओ, मैं तुम लोगों का सील अंडू कर देता हूँ। सबसे पहले चैन टोंग अपने हाथ को आगे बढ़ाता है। अब इसके बॉडी पर ये जो हाथों पर सील था लिन यान से भी थोड़ा ज्यादा गहरा था, क्योंकि लिन यान इसके ऊपर जो सील था वो अपने आप खुद ही पहले से वीक कर लिया था। अब लिंगडोंग इसमें अपना पावर भेजता है। धीरे धीरे ये सील अब कमजोर होना शुरू हो जाती है और जो इस पर लाइट थी ब्लैक कलर की अब गायब होने लगती है। ये सब लिंगडोंग के डिवोरिंग एंसेस्ट्रल सिंबल का कमाल था। चैंगटोंग हैरान हो जाता है कि मतलब पाँच दस मिनट के अंदर ये फिर से कहता है ब्रदर लिंगडोंग आप सच में काफी एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी हो। लिंगडोंग इनको मेथड तो नहीं बताता, बोलता है बस मेरे पास एक टेक्निक है। लिनियान इनसे कहता है तुम लोगों को क्या लग रहा था, मैं तुमसे झूठ बोल रहा था। ये सुनकर के ये सभी सभी कहते हैं कि ब्रदर यान हमें माफ करिएगा। अब ऐसे करके बाकी चारों का भी सील लिंगडोंग हटा देता है। इनमें से जो एक जनरल था डायोलिंग, वो पूछता है कि ब्रदर लिंगडोंग आपको डर नहीं लग रहा है कि हो सकता है हम इस सील को रिमूव करवाने के बाद यहाँ से जा सकते थे? पर लिंगडोंग कुछ बोलता नहीं है। लिंगडोंग इनसे बोलते कि तुम लोग एक चीज मैं बता दूं, कल का मैटर थोड़ा डेंजरस है, अगर तुम लोग नहीं भी रहते तो मैं और मेरे भाई कैसे भी करके जू जोंग को कल मार ही देते। हालांकि तुम लोग रहोगे तो मुसीबतें थोड़ी कम रहेंगी। इसके बाद लिंगडोंग स्माइल करता है। ये बंदे और ज्यादा हैरान हो जाते हैं ये बंदा कौन है भाई, जू जोंग जो कि समसारा स्टेज के आसपास जा रहा है, इसे बिल्कुल भी भय नहीं है। फाइनली अब ये रात थी, बोन फायर चल रहा था और ये सभी लोग आराम कर रहे थे। लिंगडोंग इस समय खड़ा होकर आसमान की तरफ देख रहा था और कहता है फिर कि डेमन Commander Xu Zhong, अब मैं तुमसे कल मिलता हूँ फिर। अब फाइनली अगले दिन की सुबह हो चुकी थी। लाइटनिंग माउंटेन पर काफी चहल पहल आज के दिन में था। बहुत सारे ग्रुप्स यहाँ पर इकट्ठा हो चुके थे। ये जगह सच में लिंगडोंग को भी प्रभावित कर दिया, क्योंकि एक एम्पायर से कम नहीं था। ये एरिया काफी बड़े जगह में फैला हुआ था और यहाँ पर रूल वही चलता था कि जो स्ट्रांग होगा वही सरवाइव करेगा। ये लोग फाइनली इस लाइटनिंग माउंटेन पर चढ़ चुके थे। कुछ लोग जनरल यान को कॉन्ग्रेचुलेट करते हैं कि फाइनली आप आ गए। अब ये जो बंदा था जो इन्हें रिसीव करने आया हुआ था वो कोई जनरल टियान ई थे, स्काई क्रोकोडाइल आर्मी के। बहुत पहले जनरल यान का जनरल क्रोकोडाइल से भी फाइट हो चुका था, हालांकि दोनों बराबर पर छोटे रहते हैं उस टाइम। टियानी इसे रोकने की कोशिश कर रहा था और ये जनरल सॉरी कमांडर जू जोंग का नाम लेता है। लिटिल यान के चेहरे पर गुस्सा तो आता है, पर ये ज़्यादा कुछ बोलता नहीं। और ये कहता है, आर्मी तुम लोग बढ़ो, मैं देखता हूँ ये क्या करता है। टियानी भी देखता है कि ये बंदा कौन है लिंगडोंग को देखकर। और इसे तो मैं जानता भी नहीं हूँ। लिटिल यान देखता है और कहता है, तुम्हें क्या लगता है कि इस बार मैं तुम्हें मार नहीं सकता हूँ? तुम अगर किसी का भी नाम ले ट्राई करके देख लो। टियानी का चेहरा बदल जाता है। तभी लिंगडोंग बीच में आता है और कहता है, मैं लिंगडोंग हूँ और जनरल यान और मैं भाई हैं। टियानी और ज़्यादा चौंक जाता है। आसपास जो भी और लीडर्स थे वो भी हैरान थे। तभी जनरल यान कहता है, यानी अपना लिटिल यान, ये मेरे बड़े भाई हैं। इनका चेहरा और ज़्यादा बन जाता है। टियानी बोलता है, ये वही लिंगडोंग है जिसने ब्लड पाइथन सिटी के जनरल काओ यिंग को हराया था। लिंगडोंग हाँ में सर हिला देता है। अब ये लोग कहते हैं कि साइड से हटिए, हमें जाने दीजिए आगे। टियानी अब हट भी जाता है। अब इनके जाने के बाद टियानी कहता है, ठीक है, कितना भी ट्राई कर लो, आज तो तुम लोग बच के नहीं जाओगे। अब यहाँ पर जो सबसे टॉप लेवल का माउंटेन पीक था, वहाँ पर लिंगडोंग वगैरह पहुँच जाते हैं अपनी आर्मी के साथ। तो अगर इस डेमन कमांडर जू जोंग को छोड़ दिया जाए तो लिटिल यान को यहाँ पर कोई भी बाकी आठ कमांडर जनरल सॉरी टक्कर नहीं दे सकते थे। बस इसका बाधा एक ही था, ये जू जोंग। और वैसे भी अब अपने लिटिल यान के टीम पाँच जनरल्स तो आ चुके थे, बाकी तीन जू जोंग के साइड में थे। दूसरा था मेंगशान, जिसे कि लिटिल यान ने अच्छा खासा पीटा था, और तीसरी थी एक ब्यूटीफुल वुमेन जिसके बॉडी पर कुछ टैटूज बने हुए थे, और ये सच में एक वाइल्ड ब्यूटी थी। बेसिकली ये वुमेन भी यहीं पर थी और ये अपने लिटिल यान को देख रही थी। लिंगडोंग देखता है कि ये लड़की मेरे भाई को घूर रही है, मैटर क्या है? अगर कोई और प्रश्न ये पूछता लिटिल फ्लेम से तो लिटिल फ्लेम शायद उसे पीट भी देता, पर ये इसके बड़े भाई हैं। लिटिल फ्लेम कहता मुझे भी नहीं पता, पर ये वुमेन सच में काफी ट्रबलसम है, ये बीच बीच में मुझे परेशान करती रहती है, मैंने एक बार इसे पीट भी दिया था। अब लिंगडोंग पूछता है क्या ये जू जोंग से रिलेटेड है? तो ये सुन करके लिटिल यान कहता है ऐसा कह नहीं सकते, ये जो है ये हेवनली कैट ट्राइब की लड़की है, बस जू जोंग ने पहले इसका मदद किया था, उसके लिए इसके साथ फिलहाल खड़ी है। अब ये जो हेवनली कैट ट्राइब था, ये आठ जो ग्रेट किंग ट्राइब्स है उनमें से एक है। अब ये वुमेन अचानक से सामने आती और कहती कि लास्ट टाइम लिनियान तुमने मुझे हरा दिया था, इस बार मैं फिर से तुमसे बैटल करना चाहूँगी। लिनियान कहता है मेरे पास समय नहीं है। इस लड़की को अब गुस्सा आता है। अब फिलहाल ही लिंगडोंग की तरफ देखती है और कहती है कि इस बार तुम एक ह्यूमन को लेकर आए हो। लिंगडोंग समझ रहा था अगर मैं वुमेन होता तो ये लड़की पक्का मुझे फाइट करती। लिटिल यान कहता है ये मेरे बड़े भाई हैं। ये भी स्त्री चौंक जाती है, इसे मालूम था कि लिटिल फ्लेम कैसा है, अगर इस बंदे का कोई बड़ा भाई तो सच में बहुत बड़ी बात है। पहली बार ये देख रही थी कि अपना लिटिल यान किसी को रेस्पेक्ट दे रहा है। अब लिटिल यान भी लिंगडोंग का परिचय कराता है इस लड़की से। इस लड़का लड़की का नाम है हुओ मियाओ। इधर वो पाँचों जनरल भी हैरान थे जैसे लिटिल यान लिंगडोंग से बातें कर रहा था रेस्पेक्ट दे करके। अब लिंगडोंग भी हुओ मियाओ से कहते थैंक्स मेरे लिटिल फ्लेम का ध्यान रखने के लिए। ये और भी चौंक जाती है कि लिन यान को ये लिटिल फ्लेम बोल रहा है। लिन यान भी थोड़ा सा ऑकवर्ड फील करता है, ये समझ जाता है कि इसे लिटिल फ्लेम सुनना समाज में थोड़ा पसंद नहीं आ रहा है। फिर लिंगडोंग भी बोलता है ये मेरा भाई है लिन यान। लिंगडोंग समझ रहा था कि ये लड़की थोड़ा सा लिटिल फ्लेम को शायद पसंद करती है। अब ये लड़की जाने लगती है, पर ये एक चीज कह के जाती है, तुमको आज सावधान रहने की जरूरत है। ये समझ जाता है कि जू जोंग कुछ गड़बड़ करने वाला है। लिंगडोंग कहता है ये लड़की ठीक है। लिटिल यान कहता है भाई आप क्या बात कर रहे हो। ये समझ जाता है कि लिंगडोंग इशारा कर रहे हैं कि भाई इससे शादी कर लो। तो लिटिल यान बोलता है कि फिलहाल हम रिवेंज लेने आए हैं, तो लिंगडोंग बोलता है रिवेंज वगैरह तो चलता रहता है, कभी कभी इंजॉय भी करना चाहिए। अब लिटिल यान बोलता है ठीक है, इसके बारे में बाद में बात करेंगे। अब समय बीतते जाता है, बहुत सारे लोग यहाँ पर इकट्ठा हो चुके थे। इवन जो अपना पाइथन सिटी का गवर्नर था काओ मिंग, काओ यिंग जो भी वो था, वो भी आया हुआ था। जू जोंग अब सबके सामने आता है और सबको ग्रीट करता है। सभी लोग इसका स्वागत करते हैं, वेलकम डेमन कमांडर। लिंगडोंग भी इसी को देख रहा था। ये बंदा भी काफी स्ट्रॉन्ग बिल्ड था और लिटिल फ्लेम को टक्कर दे सकता था। इसने काले कपड़े पहन के रखे थे, चेहरे पर इसके भी थोड़े स्कार्स थे। जू जोंग कहते हैं आज बहुत खास दिन है, तो सभी को बिना नशे में हुए यहाँ से जाना नहीं है। जू जोंग कहता है मैं यहाँ का कमांडर हूँ और मेरे अंडर में नौ जनरल्स हैं। ये सभी जनरल्स को देख रहा था, लिटिल यान की तरफ भी। तो आज मैं तुम लोगों को एक टोस्ट दे रहा हूँ और वाइन जार की बोतल ये सबको सर्व करने के लिए भेजता है। जू जोंग की नजर लिंगडोंग पर पड़ती है और कहता है आप शायद लिंगडोंग होंगे जिन्होंने काओ यिंग को हराया था, आप सच में काफी टैलेंटेड हो, इसीलिए आपको जनरल यान भी अपना बड़ा भाई कहते हैं। लिंगडोंग कहता है काओ यिंग से तो मैं बस लकी था कि जीत गया। हालांकि जू जोंग का मेन फोकस अपने लिटिल यान पर था क्योंकि दोनों का स्ट्रेंथ एक दूसरे के आसपास ही था। हुओ मियाओ देख रही थी कि जू जोंग की नजरें लिन यान पर है, ये भी थोड़ी सी चिंतित थी। फिर ये देखती है लिंगडोंग की तरफ जो कि एकदम काम था। इसे समझ में नहीं आता यार ये बंदा इतना काम कैसे हो सकता है। जू जोंग कहता कि जनरल यान सच में आप मेरे टॉप जनरल कहलाने के लायक हो। अब ये सुनते ही अपना लिटिल यान कहता कि जनरल मैंने कमांडर मैंने काफी अच्छा काम किया, तो मेरा एक रिक्वेस्ट है। जू जोंग की आंखें एकदम खुली की खुली रह जाती। ये फिर भी पूछ रहा था कि आपका रिक्वेस्ट क्या है। लिटिल यान कहता है कि हमारे ऊपर वो जो सील है वो आप हटा दीजिए। जू जोंग को गुस्सा तो आता है पर ये अपने लिटिल यान को घूर रहा था। ये कहता है क्या तुम मेरे पेशेंस को टेस्ट कर रहे हो? लिटिल यान कहता है मुझे मालूम है कि तुमने सील क्यों लगाया था, ताकि मैं यहीं पे रह सकूं, ताकि मेरे अंदर जो वो इसेंस ब्लड है वो तुम प्राप्त कर सको। पूरा हॉल इस समय शांत हो जाता है और मुझे मालूम है इस बार का गैदरिंग थोड़ा अलग है, तुम जरूर कुछ प्लान किए हो, इसलिए मैं भी प्रिपेयर्ड हूँ। जू जोंग भी कहता है कि पास में तुम मुझसे छिपे रहते थे, आज तुम्हारे में इतना साहस कैसे आ गया, क्या तुम्हें कोई सपोर्ट मिल गया है? फिर जू जोंग लिंगडोंग की तरफ देखता है जो कि शांति से खड़ा था। सभी लोग लिंगडोंग की तरफ देखने लगते हैं। फिर ये सोचते हैं यार एक इनिशियल डेथ स्टेज का बंदा ये क्या ही कर लेगा, क्या इसके वजह से जनरल यान इतना ज्यादा उछल रहे हैं। लिंगडोंग मस्त वाइन पी रहा था। उसके बाद ये भी एक लुक देता है जू जोंग को। लिंगडोंग कहता है जनरल यार कमांडर जू जोंग आपने इसेंस ब्लड लिया लिन यान से, हालांकि उसका हिस्सा था, मुझे उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। ये थोड़ा सा फिर रुकता है, पर आपने सबसे बड़ी गलती क्या की कि आपने मेरे भाई पर घोस्ट सील लगाया, आप उसे कंट्रोल करने की कोशिश किए, उसे धमकाने की कोशिश किए, ये मैं नहीं बर्दाश्त कर सकता। और तुम्हारे जैसा ट्रेस मेरे भाई को कंट्रोल करे और ऐसा मैं होने नहीं दे सकता। तो आज समय है अपने पापों का प्रायश्चित करने का। माहौल यहाँ का पूरा शांत हो जाता है। सभी लोग हैरान थे, इनिशियल डेथ स्टेज का बंदा इतनी बड़ी बात बोल रहा है। सभी लोग कहते हैं यार कमांडर जू जोंग ये परफेक्ट डेथ स्टेज पर के पीक पर है और समसारा स्टेज की तरफ बढ़ रहा है, ये बंदा सच में काफी गट्सी है। जू जोंग जो कि थ्रोन पर बैठा हुआ था वो लिंगडोंग को घूर रहा था और कहता है तुम लोग रिवेंज लेने आए हो। फिर ये हंस के कहता है पर तुम लोग इतने क्वालिफाइड हो नहीं। लिटिल यान कहता है फिर ट्राई करके देख लो, और तुरंत एक पावरफुल फोर्स से ये जू जोंग पर अटैक कर देता है। जू जोंग देखता है और बाकी जो इसके जनरल्स थे आठ, आठों उनसे यह कहता है कि इनको पकड़ लो, पर आगे बस कौन बढ़ता है, इसका जनरल मेंगशान और टियानी, बाकी कोई नहीं। हुओ मियाओ देख रही थी पर ये आगे नहीं बढ़ती है। बाकी पांच जनरल से टियानी वगैरह पूछते हैं कि चेंटोंग वगैरह तुम क्या कर रहे हो। चेंटोंग कहता है तुम्हें समझ में नहीं आ रहा कि हम क्या कर रहे हैं, हम जनरल लिन यान की तरफ से हैं। जूजोंग कहता है मतलब तुम प्रिपेयर्ड आए हो। फिर जूजोंग पूछता है कि हुओ मियाओ क्या तुम भी रेबल कर रही हो, क्या तुम भी यान को फॉलो कर रही हो। हुओ मियाओ कहती मेरा जो भी फेवर था मैं उसे पूरा कर चुकी हूँ, तो उम्मीद है कि फ्यूचर में तुम फिर मेरे पर डिपेंडेंट नहीं रहोगे। जूजोंग स्माइल करता है, कहता है मुझे मालूम है तुम्हारा रिपेमेंट हो चुका है, तो तुम जा सकती हो अब डीप लाइटनिंग माउंटेन से। जूजोंग भी जानता था कि वो मियाओ का जो स्टेटस है काफी हाई है, तो इसे बिल्कुल भी नुकसान नहीं पहुंचा सकता था और इसलिए इसने मियाओ पर कभी भी गोश सील लगाया ही नहीं था। जूजोंग फिर से बोलते कि चेंटोंग वगैरह मैं तुम्हें एक मौका देता हूँ, अभी भी तुम यान को कैप्चर कर, मैं तुम्हें जिंदा छोड़ दूंगा। चेंटोंग का ये जो पांच ग्रुप ये सोचते हैं पर रिएक्ट नहीं करते। जूजोंग इसके हाथ में कोई सिंबल था, उसे ये क्रश करता है, पर हैरान तब होता है जब चेंटोंग वगैरह को कुछ होता नहीं है। अब इसे समझ में आता तो इनके ऊपर मैंने जो सील लगाया वो रिमूव हो चुका है। लिंगडोंग कहता है वो मैंने किया है। जूजोंग एक गहरी सांस लेता है, फिर लिंगडोंग की तरफ देखता है, फिर ये कहता है कि मैं अब तुम्हें ही कैप्चर कर लूंगा और मैं तुम्हारे बॉडी पर कम से कम सौ घोस्ट सील लगाऊंगा और तुम मेरे पपेट बन के रह जाओगे। इधर लिन यान को गुस्सा आ जाता है, यह सीधा अपने युवान पावर को रिलीज कर जूजोंग पर अटैक कर देता है। पर जैसे इसका अटैक जूजोंग की तरफ बढ़ रहा था, अचानक से एक शैडो सामने प्रकट होता है और ये जो शैडो गार्ड लिन यान के अटैक को डिसॉल्व कर देता है। चेंटोंग वगैरह पहचान जाते हैं तो यही ये शैडो गार्ड है। लिंगडोंग भी इस शैडो गार्ड को ध्यान से देखता है। शैडो गार्ड का भी स्ट्रेंथ परफेक्ट डेथ स्टेज पर था। फिर जूजोंग हंसता है, कहता है कि तुम्हें क्या लग रहा था कि मैं प्रिपेयर्ड नहीं हूँ। फिर भी लिंगडोंग हंस रहा था। पर इस समय एक और यहाँ पर डेमन कमांडर मौजूद था। ये था अपने हंड्रेड बीस्ट रीज का किनशी। अब चेंटोंग वगैरह का भी चेहरा उतरने लगता है। इन्हें लगा नहीं था कि जूजोंग इतना शातिर होगा कि ये दूसरे क्लैन के भी बंदे को बुला लेगा। किनशी कहता है कि मैंने जो डिमांड किया है मुझे वो मिलना चाहिए। जूजोंग कहता है हाँ तुम बस इस बंदे को मार दो, बाकी तुम्हारी कोई भी कंडीशन हो। किनशी अब लिंगडोंग की तरफ देखता है। किनशी एक लायन रोर मारता है लिंगडोंग की तरफ, पर लिंगडोंग शांति से खड़ा था और लिंगडोंग के आसपास कई सारे क्रैक्स होने लगते। लाइट इतनी चमक रही थी कि किसी को कुछ दिखता नहीं है। ये हैरान थे क्या लिंगडोंग मारा गया। जूजोंग का स्ट्रेंथ और किनशी का स्ट्रेंथ आसपास ही था, दोनों परफेक्ट डेथ स्टेज के पीक पर थे, तो इन्हें लगता है शायद लिंगडोंग मर गया हो। पर जब धूल शांत होता है तो यहाँ पर एक स्किनी फिगर दिखता है और उसको कुछ भी नहीं हुआ था। और लिंगडोंग हंस के कहता है अरे मैं भी प्रिपेयर्ड ही हूँ। और लिंगडोंग के सामने भी एक ब्लैक फिगर खड़ा था। ये था अपना स्काई डेवोरिंग कॉर्प्स। लोग इस बात पर हैरान थे कि ये जो वही पपेट है ये डेमन कमांडर को बराबर का टक्कर दे रहा है। चेनटोंग भी जो कि थोड़ा चिंतित थे, अब ये भी काफी एक्साइटेड हो जाते हैं। अब इन्हें समझ में आता है कि इनके जनरल यान तो काफी फियर्स हैं, पर ये बंदा काफी काम है और शायद इनसे भी ज्यादा खतरनाक। इधर किनशी कहता है तो तुम एक पपेट से मुझे ब्लॉक करना चाहते हो। फिर से ये एक ब्राइट गोल्डन लाइट अटैक बनाता है और अपने फिस्ट को कंडेंस करके एक शेर के समान इस कॉर्प्स पर अटैक कर देता है। डिवोरिंग कॉर्प्स बिल्कुल भी मूव नहीं करता, इसके आसपास कई सारे होल बन जाते और आराम से जितने भी अटैक करता है किनशी ये ब्लॉक कर दे रहा था, एक तरह से डिवोर कर जा रहा था। इसके पीछे खड़ा लिंगडोंग स्माइल करता है। इधर किनशी का चेहरा भी बनने लगा था और किनशी कहता है कि जूजोंग तुमने खतरनाक बंदे से शायद पंगा ले लिया है, इसका तो पपेट ही परफेक्ट डेथ स्टेज के बंदे को टक्कर दे सकता है। जू जोंग भी अपनी सिनिस्टर आंखों से लिंगडोंग को देख रहा था कि ये बंदा सच में एक ट्रबलसम फेलो है। लिंगडोंग देखता है और जू जोंग से कहता है, मैं पहले ही बोला कि मैं रीपेमेंट के लिए आया हूँ मेरे भाई के बदले, तो तुम बचोगे कैसे? जू जोंग कहता है उस पपेट के थ्रू। लिंगडोंग कहता है अरे भूल गए क्या, मैं भी तो हूँ। अब ये जू जोंग की तरफ बढ़ता है, वहीं इसका पपेट किनशी से फाइट कर रहा था। अब लिंगडोंग जब अपनी ऑरा रिलीज करता है तो इसके बॉडीज पर ग्रीन लाइट ड्रैगन टैटूज बनने लगते और जो प्रेशर निकलता है उसे देखकर लोग दंग रह जाते। ये तो ड्रैगन ट्राइब का प्रेशर है और वो भी प्योरेस्ट ड्रैगन का शायद। चैंटोंग वगैरह और भी ज्यादा स्तब्ध हो जाते हैं कि ये बंदा सच में काफी खतरनाक है। अब लिंगडोंग कहता है कि लिटिल फ्लेम तुम उस शैडो गार्ड से डील करो और ये जो है तुम्हारा जू जोंग, इसे मैं मजे चखाता हूँ। लिटिल फ्लेम बोलता है कि बिग ब्रदर केयरफुल। लिंगडोंग इसे हाथ हिला के बता देता है कि ठीक है टेंशन मत लो। जू जोंग सोचता है कि मैं इस बंदे लिंगडोंग को जल्दी से जल्दी हरा दूंगा। अब इसके बॉडी पर भी कुछ टाइगर सिंबल्स आना शुरू हो जाते हैं और थोड़ी समय में ये हाफ बीस्ट वाले फॉर्म में कन्वर्ट हो जाता है। अब ये जो था ये डार्क अबिस टाइगर ट्राइब से था और ये कहता है बच्चे अब तुम्हें पता चलेगा। लिंगडोंग भी इधर अपने लाइटनिंग सेप्टर को निकालता है। वहीं दूसरी तरफ अपना लिटिल फ्लेम शैडो गार्ड से भिड़ गया था। बैटल काफी खूंखार लेवल का चल रहा था। चेंटोंग वगैरह वो जो मैंगशान था और वो टियानी उनसे फाइट कर रहे थे और बाकी जो बचे कुचे लोग थे। जूजोंग का जो टाइगर फेस था उसे लिंगडोंग अपने सेप्टर से ब्लॉक कर देता है। इधर लिंगडोंग गायब होता है, अचानक से जूजोंग के सामने प्रकट होता है और अपने सेप्टर से एक खतरनाक थंडर पावर वाला अटैक जूजोंग की बॉडी पर कर देता है। पर जूजोंग भी तैयार था, ये अपना dark abyss golden body shield बना करके इस अटैक को ब्लॉक कर देता है। और जूजोंग कहता है बस इतना ही, इतने ही पावर पर तुम उछल रहे थे, लगता है मैंने भी तुम्हें कुछ ज्यादा ही नाप लिया था। और तुरंत ही एक डार्क अबिस फिश जिसमें कि ब्लैक युवान पावर कंडेंस लिंगडोंग की तरफ बढ़ा देता है। लिंगडोंग भी देखता है और अपने हाथों पर कई सारे ड्रैगन टैटूज बनाकर एक पंच दे मारता है। जूजोंग के इस अटैक के बदले दोनों अटैक एक दूसरे से टकराते और खतरनाक ये बात ये थी कि रिपल्स चारों तरफ फैलने लगते। इवन यहाँ के जो कुछ हॉल्स थे वो भी कोलैप्स करने लगते हैं और इस समय एक फिगर पीछे गिरता हुआ दिखाई देता है। ये था अपना लिंगडोंग जो कि जाके जमीन पर गिरता जूजोंग को दिखाया जाता है। वो फिर से बोलता है और ये लिंगडोंग की तरफ बढ़ रहा था कि बस इतना ही। लिंगडोंग अपनी बॉडी को स्टेबलाइज करता है। इस बैटल में ऐसा लग रहा था कि जूजोंग जीत रहा है। जूजोंग इस पर एक बड़ा सा रॉक देकर मारता है। लिंगडोंग इधर अपने खतरनाक पंच से इसे पूरी तरह से तोड़ देता है और इसके पीछे से ये hundred green dragon tattoos use कर जूजोंग पर एक फिस्ट मारता है। अब जैसे ही अटैक को लॉन्च करता है यहाँ का पूरा स्पेस ही कांपने लगा था। सभी लोग इस प्रकार की पावर को फील कर शॉक्ड थे। चेंटोंग वगैरह के तो मुंह से एक ही आवाज निकलती, अमेजिंग। अब इन्हें समझ में आ रहा था कि इनका जनरल यान अपने बड़े भाई को इतना महत्व क्यों देता है और इसका भाई यानी लिंगडोंग इतने बड़े बड़े शब्द कैसे फेंक कर मारता है, क्योंकि उसके पास उतना स्ट्रेंथ भी है। जू जोंग भी जब ये अटैक देखता है हंड्रेड ग्रीन ड्रैगन टैटूज वाले, तो ये भी थोड़ा सा हैरान था कि अच्छा तुम्हारे पास ड्रैगन ट्राइब का मार्शल आर्ट है, ये काफी इंटरेस्टिंग है, पर तुम अभी भी इनिशियल डेथ स्टेज पर ही हो। ये एक कदम आगे बढ़ाता है, बॉडी से इसके ब्लैक लाइट बाहर निकलती है और लिंगडोंग की तरफ ये बढ़ने लगता है। लिंगडोंग बोलता है ट्राई करके देख लो। अब इसका ग्रीन लाइट और उसका ब्लैक लाइट एक दूसरे से टकराते हैं। आसपास के कई तो चट्टाने पर्वतीय इवेंट हिलने लगते हैं और काफी बड़ा यहाँ पर गड्ढा भी हो चुका था। ये वाला जो बैटल था, इस वाले अटैक में दोनों बराबर पर छोड़ते हैं, पर लोग इस बात को तो समझ रहे थे कि यार ये बंदा इनिशियल डेथ स्टेज पर और जू Zong perfect peak death stage पर, फिर भी बराबर पर, मतलब ये लिंगडोंग पावरफुल तो है, और खास करके लिंगडोंग का फिजिकल बॉडी। लिंगडोंग भी कहते जू जोंग सच में तुम टैलेंटेड तो हो, और लिंगडोंग भी एक ही चीज का तो वेट कर रहा था कि कब ये समसारा लेवल पर पहुंचे और ईस्टर्न जुआन रीजन जाकर अपना बदला ले युवान गेट से। फिर से ये सौ ड्रैगन लाइट का टैटूज फिश बनाता है और एक अटैक दे मारता है। जू जोंग एक कदम पीछे हटता है और dark abyss universal palm attack Lingdong की तरफ बढ़ा देता है। इसमें जो युवान पावर था काफी ज्यादा कंडेंस था। अब इनका जो बैटल था वॉयलेंट लेवल पर जा चुका था, सबको मालूम था चाहे लिंगडोंग हारे या जीते इसका नाम अब फैलने वाला था। इधर अपना लिटिन या एक बड़ा सा पहाड़ उठा उस शैडो पर अटैक कर दिया था और वो डार्क शैडो भी खूंखारी आदमी था, वो भी एक फिश से इस अटैक को डिसॉल्व कर देता है। वही किनशी परेशान था उस स्काई कॉर्प्स की वजह से, क्योंकि अभी तक ये पपेट को कुछ नुकसान नहीं पहुंचा पाया था। अब ये यही सोच रहा था कि बस जू जोंग जल्दी से उस बंदे को मार दे तभी ये पपेट रुक सकता है। पर इस समय जब इसका नजर जाता है लिंगडोंग पर तो ये समझ जाता है कि यार मैंने यहाँ पर आके गलती की, ये लिंगडोंग सच में काफी खतरनाक है। अब रिग्रेट तो हो रहा था पर ये कुछ कर भी नहीं सकता था फिलहाल। इधर लिंगडोंग को दिखाया जाता है जो इसका green heaven materialise dragon skill इसे अब अच्छे लेवल तक मास्टर कर चुका था। बैटल काफी इंटेंस चल रहा था। इस समय लिंगडोंग हो या जू जोंग, दोनों के कपड़े थोड़े बहुत फट चुके थे, बॉडी पर इन दोनों के जख्म थे। लिंगडोंग अभी भी हंस रहा था और जू जोंग इसे घूर रहा था। अब जू जोंग कहता है तुम्हें मालूम है ना कि मैं डार्क अबिस टाइगर ट्राइब से हूँ। तो लिंगडोंग कहता है कि उससे फर्क क्या पड़ता है। उसके बाद जू जोंग तुरंत ही इसके जो पैर थे उसके नाखून मानो निडल के समान बदलने लगे हो। अब ये अपने बीस्ट फॉर्म में बदल जाता है और एक दस हजार फीट का ये एक जायंट टाइगर लग रहा था। उधर चैंटोंग वगैरह हैरान थे, ये तो डार्क अबिस टाइगर ट्राइब का फाइनल फॉर्म है, dark abyss heavenly tiger body. तो जू जोंग इस लेवल तक पुश कर दिया गया। किनशी भी कहता है यार ये ब्रैट, ये बंदा सच में काफी टेरिफाइंग है, क्योंकि इस बीस्ट रीजन जू जोंग को इस लेवल पर पुश करने वाले शायद गिने चुने लोग थे। ये सोचता ये बंदा आया कहाँ से। पहले तो इसके पास ड्रैगन ट्राइब का पावरफुल टेक्निक भी है, एक इतना खतरनाक पपेट। लिंगडोंग देखता है और कहता है डेमन कमांडर सच में आप काफी पावरफुल हो। अब ये टाइगर अपना मुंह खोलता है और अपने आसपास, मुंह के आसपास मतलब ग्रे लाइट इकट्ठा करके लिंगडोंग की तरफ अटैक कर देता है। और ये अटैक इतना खतरनाक कि लिंगडोंग को लेते हुए आठ दस पहाड़ तोड़ के फाइनली समाप्त हो जाता है। लोग बोलते हैं कि शायद इस बार लिंगडोंग बचा नहीं होगा, अगर बचा भी होगा तो काफी ज्यादा इंजर्ड होगा। सभी लोग उस पहाड़ की तरफ देख रहे थे और वहां से फाइनली एक बंदा एक चट्टान को हटाते हुए बाहर आता है और कहता है सच में डार्क अबिस टाइगर ट्राइब वाले सच में स्ट्रांग होते हैं। हालांकि लिंगडोंग के बॉडी पर हल्का ब्लड तो था, पर इसके हाथों में एक कॉल्ड्रन घूम रहा था। कॉल्ड्रन पर भी इस बंदे के फिस्ट का निशान पड़ गया था। पर लिंगडोंग कहता है मतलब तुम्हारा ये फिस्ट उतना भी खतरनाक नहीं था। अब ये तुरंत अपने लाइटनिंग सेप्टर को घुमाता है और कई सारे थंडर ड्रैगन्स को जूजोंग की तरफ भेज देता है। ये ड्रैगन्स जूजोंग पर अटैक तो करते हैं, पर इसके बॉडी पर जो स्केल था उसे तोड़ नहीं पाते हैं। जूजोंग हंसता है और कहता है तुम्हें क्या लगता है तुम मेरे इन स्केल्स को तोड़ दोगे, और तुरंत एक ग्रे और लाइट से लिंगडोंग पर अटैक कर देता है। लिंगडोंग तुरंत ही अपने कॉल्ड्रन को मूव करता है और इस अटैक को यह डिसॉल्व कर देता है, पर इस बार इसका कॉल्ड्रन भी थोड़ा दूर जाके गिरता है। लिंगडोंग जानता था इसका कॉल्ड्रन तो काफी खतरनाक, मतलब इस बंदे का स्ट्रेंथ खतरनाक तो है। अब फिर से ये कुछ ग्रीन ड्रैगन टैटूज बनाता है और इसका पावर सेप्टर में भेजता है, पर इस अटैक से भी जूजोंग का जो स्किल था डिफेंस वो टूटता नहीं है। जूजोंग हंसता है कि तुम एक क्लाउन हो, कितना भी कोशिश कर लो मेरा कुछ नहीं बिगाड़ पाओगे। इधर चेंटोंग वगैरह थोड़ा हैरान थे कि यार ये सच में इसका ये जो डिफेंसिव पावर है डार्क अबिस टाइगर ट्राइब का, इम्पॉसिबल है इसके डिफेंस को ब्रेक करना। सबको लगता है कि लिंगडोंग अब मुसीबत में है। लिंगडोंग थोड़ा पीछे हटता है और कहता है यार इसका आर्मर टूट नहीं रहा है। जूजोंग कहता है क्या लिंगडोंग तुम अब गिव अप कर रहे हो, अब भागने को देख रहे हो। लिंगडोंग इससे कहता है तुम थोड़ा जल्दी ही खुश हो रहे हो। अब लिंगडोंग इसे कुछ बोलता नहीं, पर अपना इसेंस ब्लड ये बाहर निकालता है और एक मिस्टीरियस फॉर्मेशन ये बनाना शुरू कर देता है। फॉर्मेशन में जैसे ये ब्लड डालता है, फॉर्मेशन लगभग दस हजार फीट का हो जाता है। अब ये इसका एंशिएंट यूनिवर्स फॉर्मेशन था। फॉर्मेशन को ये रिवर्स डायरेक्शन में रोटेट करना शुरू कर देता है और डायरेक्टली इससे जूजोंग के जायंट बॉडी पर अटैक कर देता है। फॉर्मेशन में से एक लाइट पिलर बाहर निकलता है और जूजोंग के बॉडी से टकराता है, पर इस बार का रिजल्ट थोड़ा खतरनाक था। जूजोंग का डिफेंस अपने आप मानो डिसइंटीग्रेट होने लगता है। इसके भी होश उड़ जाते हैं, ये चौंक जाता है और कहता है ये संभव कैसे है। अब लिंगडोंग बोलता है अब तुम्हारा डिफेंस टूट चुका है, इस बार वाला अटैक तुम कैसे डिसॉल्व करोगे। और तुरंत ही सौ ग्रीन ड्रैगन टैटूज बना करके ये जूजोंग की बॉडी पर एक पंच दे मारता है। यह अटैक इतना खतरनाक था कि जूजोंग को वैसे भी मौका नहीं मिलता है और सौ मीटर दूर जाके ये जमीन पर नीचे गिरता है। लिंगडोंग गायब होता है और इसके सामने प्रकट होता है और एक खतरनाक ड्रैगन क्लॉज पर दे मारता है। जूजोंग ब्लॉक करने के लिए अपना टाइगर किक मारता है, पर अब ये कुछ भी कर ले, लिंगडोंग का अटैक इससे ज्यादा खतरनाक था। इधर लिंगडोंग लगातार जूजोंग को अब पीट रहा था, उठा के इधर उधर पटकने लगता है। जूजोंग चीख रहा था, चेंटोंग वगैरह को समझ में नहीं आ रहा था ये कैसे संभव है। अभी थोड़ी देर पहले तो जूजोंग इस बैटल को जीत रहा था, उठा करके इसकी बॉडी लिंगडोंग एक बोल्डर पर उठा के पटक देता है। लिंगडोंग एक चीज तो समझ रहा था, जब से इसका स्ट्रेंथ बढ़ा था ये एंशिएंट यूनिवर्स फॉर्मेशन को अब एक अलग लेवल पर यूज कर पा रहा था। नहीं तो जूजोंग के डिफेंस को तोड़ना अगर ये परफेक्ट लाइफ स्टेज पर होता तो असंभव था। पर लिंगडोंग अभी कुछ सोच रहा था, ये सोचता है कि जूजोंग को मैं पूरी तरह से तोड़ ही देता हूँ और डायरेक्टली अपने सेप्टर से जूजोंग के जायंट बॉडी पर ये एक और अटैक मारता है। जूजोंग लगातार चिल्ला रहा था दर्द के मारे, इसका चेहरा भी उतर चुका था और लिंगडोंग इससे बोलता है तुम हार चुके हो, इस जूजोंग का स्ट्रेंथ अब पूरी तरह से खत्म हो चुका था। विक्टर इस बैटल का डिसाइड हो चुका था। उधर मेंगशान और टियानी का चेहरा वैसे भी अब उतर चुका था। इधर जूजोंग कहता है कि तुम काफी ट्रिकी हो, पर वन ऑन वन बैटल में तुम मुझे नहीं हरा पाते, तुम अपने ट्रिक्स की वजह से ही बस जीते हो। लिंगडोंग कहता है जो भी ट्रिक्स हो लाइफ और डेथ बैटल में ये मेरे ही तो हैं। इधर एक शैडोई फिगर काफी दूर जाके गिरते हुए दिखता है। ये था इसका शैडो गार्ड जिसे लिटिल फ्लेम ने अच्छा खासा पीट दिया था, और लिटिल फ्लेम इस गार्ड को उठा करके जूजोंग के ऊपर ही गिराता है। उसके बाद कहता है जूजोंग तुम्हें याद है जब तुमने आधा एसेंस ब्लड मुझसे लिया था तो मैंने कहा था कि तुम्हें वापस करना पड़ेगा। जूजोंग को याद था जब इसका पहली बार लिन यान से फाइट हुआ था तो वो बस लाइफ स्टेज पर पहुंचा था और उसके सामने ये लिटिल फ्लेम उस समय चींटी के समान था, पर एक साल के अंदर ही ये बंदा आधा एसेंस ब्लड को एब्जॉर्ब करके एडवांस डेथ स्टेज पर पहुंच चुका था और शायद इसे आधा ब्लड मिल गया तो मे बी ये समसारा के आसपास जा सकता था या कम से कम परफेक्ट डेथ स्टेज पर तो पहुंच ही सकता था। फिर भी जूजोंग कहता है मैं ऐसे हार नहीं सकता। लिनियान कहता है मतलब तुम्हें अभी भी स्ट्रगल करना ही है। अब जूजोंग बोलता है तुम लोगों को इस शैडो गार्ड के बारे में जानना था ना। लिंगडोंग समझ जाता है कि ये कुछ करने वाला है और ये कहता है अब जूजोंग कि आज तुम लोग इसका असली चेहरा देखोगे। अब इस शैडो का जब ये चेहरा दिखाता है तो ये बिल्कुल जूजोंग के जैसा ही दिख रहा था, पर एक पपेट के समान था। फिर जूजोंग कहता है तुम्हें पता नहीं तो मैं बता दूं, ये मेरा ट्विन ब्रदर है। फिर ये बताता है कि मैंने इसका लाइफ फोर्स जबरदस्ती छीन लिया था क्योंकि जब ये पैदा हुआ था तो थोड़ा वीक था, तो मैं इसके बॉडी का जो एनर्जी उसे एक सीक्रेट टेक्निक के कारण यूज कर पाता हूँ और तुम इसे कह सकते हो कि एक कॉल्ड्रन के समान। लोग यहाँ पर शांत हो जाते हैं कि ये जूजोंग अपने भाई तक को नहीं बख्शा। जूजोंग अपने शैडोइस भाई एक अटैक मारता है और उसका ब्लड जो निकल रहा था उससे एक फॉर्मेशन बनाने लगता है। शायद ये इस समय इसके पावर से समसारा लेवल पर जाना चाहता था। लोग हैरान हो जाते हैं। लिटिल यान भी थोड़ा चिंतित हो जाता है। अब ये पूछता है कि ब्रदर लिंगडोंग हमें करना क्या है अब, अगर देर हुआ तो ये समसारा लेवल पर ना पहुंच जाए। लिंगडोंग हल्का सा ही बोलता है कि भाई का इस्तेमाल इस तरह से ये सही नहीं है, अब तो इसे मरना ही पड़ेगा। लिंगडोंग के बॉडी से एक रेड लाइट बाहर निकलती और इस दौरान इसके ब्लैक लाइट और बिजली का पावर इसके ब्लड से मिल जाता है। इसे कह सकते हैं यिन एंड यांग का परफेक्ट कॉम्बिनेशन। और ये लाइट इतनी खतरनाक कि जूजोंग के फोरहेड पर जाके इसके बॉडी को यानी फोरहेड को पेनेट्रेट कर देती। जूजोंग जो कि अब तक हंस रहा था ये चुप हो जाता है। लोग इस बात पर हैरान थे कि जूजोंग अब इसका लाइफ फोर्स खत्म होने लगा था, ये किस प्रकार का अटैक था। जूजोंग भी सोचने लगता है जो अब मर रहा था, इस बंदे ने कौन सा टेक्निक यूज किया। ये मरते हुए भी कह रहा था मुझे मान्य नहीं है कि मैं ऐसे मर रहा हूँ, पर अब ये खत्म हो चुका था। लोगों को समझ में नहीं आती हुआ कैसे। लिंगडोंग के हाथ पर जो उसने ब्लड पावर भी यूज किया था, इसका भी चेहरा थोड़ा वीक हो चुका था। अब ये जो पावर था ये इसके जो ब्लैक लाइट पावर था वो इसके डिवोरिंग एंसेस्ट्रल सिंबल का, और वो जो लाइटनिंग पावर था वो इसके थंडरबोल्ट एंसेस्ट्रल सिस्टम सिंबल का, और इसने अपना एसेंस ब्लड यूज किया था, इसलिए बहुत जल्दी वीक हो जाता है। पर इस समय अचानक से कोई जूजोंग की जो बॉडी था उसे लेने के लिए आ रहा था। अब लिंगडोंग जैसे इसकी तरफ देखता है, ये बंदा भागना मतलब इस लाश को जो उठाने आ रहा था यहाँ से भाग जाता है। अब ये बंदा कोई और नहीं, किनशी था। लिंगडोंग देखता है किनशी की तरफ, तो तुम इसका बदला लेना चाहते हो। किनशी चुप हो जाता है। अब इसे भी डर लग रहा था, इसे मालूम था कि अगर लिंगडोंग जू जोंग को मार सकता है तो इसे भी, और अभी भी वो डेवोरिंग कॉप्स सामने ही है। अब ये कहता है कि ब्रदर जू जोंग का मेरे साथ एक फ्रेंडशिप का रिलेशन था, तो मैं चाहता था कि उसकी लाश को अच्छे से दफना दूं। पर लिंगडोंग कहता है नहीं, ऐसा नहीं हो सकता, क्योंकि इसके अंदर में आधा ही सेंस ब्लड है जो कि मेरे लिटिल फ्लेम को चाहिए। हालांकि उसने वो ब्लड रिफाइन कर लिया, फिर भी मैं उससे बाहर निकाल सकता हूँ। लिंगडोंग कहता है तो ब्रदर किनशी, क्या आप मेरे दोस्त बनना चाहोगे या मेरा दुश्मन? किनशी कहता है बेशक, मैं आपका साथ ही रहना पसंद करूंगा। और उधर लिंगडोंग तुरंत ही अपने बर्निंग स्काई कॉल्ड्रन के अंदर जूजोंग के लाश को खींच लेता है। किनसी को भी यही सेंस ब्लड ही चाहिए था, हालांकि लायन ट्राइब का था, फिर भी ये चाहता था, पर अब ये समझ चुका था कि मतलब है भी नहीं, फालतू में ये मारा जाएगा। अब यहाँ पर जो भी लोग जनरल यान को बोलते कि आप कमांडर बन जाइए, क्योंकि यहाँ का कमांडर तो मर चुका है, सभी एक ही बोल रहे थे कि general Yan please become the commander. जो भी यहाँ पर लोग आए हुए थे, लिंगडोंग भी सीन को देखता है और काफी खुश होता है, क्योंकि एक चीज तो फील कर रहा था ये कि लिटिल फ्लेम का ये जो सेना है और भी इसमें लोग शामिल हो रहे हैं, तो ये काफी स्ट्रांग बनने वाला है। अब इधर लिटिल फ्लेम मेंगशान और टियान ई से कहे क्या तुम लोगों भी मेरे अंदर काम करना चाहोगे? पर ये तुरंत ही इसकी बात मान लेते और अपने सर को झुका लेते हैं। वो लड़की हुओ मियाओ वो इस सीन को देखकर बोलती है ये बंदा सच में काफी खतरनाक है, ये भी इसे भी इस समय झुकना पड़ता है। चेंटोंग वगैरह हैरान थे कि ये वुमेन तो जू जोंग के सामने भी नहीं झुकती थी। कमांडर यान अब बन चुका था जनरल यान से अपना लिटिल यान, और ये कहते हैं यहाँ पर कोई भी नियम चेंज नहीं होगा, सब आराम से रह सकते हैं। तो भाई ये स्टोरी यहीं पर समाप्त करते हैं और मिलते हैं फिर कल सुबह एक नए Video में। शुभ रात्रि।